नहीं, पत्रकारिता छोड़ नहीं रहा हूँ, एक और ज़िम्मेदारी लेना चाहता हूँ। हमें बोलने वाले लोग चाहिए संसद में जो जातिवाद, मनुवाद और संवैधानिक अधिकारों के लिए बोले रहा। आज जो ये परसेप्शन बना दिया गया कि पैसा होगा तभी चुनाव लड़ेंगे, पार्टी टिकट देगा तभी चुनाव लड़ेंगे। समाज बहुत जागरूक है, समाज अब समाज सेवक चुनेगा। सर, और खासकर वैशाली मेरा गृह जिला, और वहां की विडंबना ये है, मैंने फैसला भी इसलिए किया कि वहां पचहत्तर साल से बैकवर्ड दलित और अल्पसंख्यक चुनाव ही नहीं जीत पाया। क्या बहुजन दल पंद्रह परसेंट सवर्ण समाज का टिकट काट के चुनाव नहीं जीत सकते हैं? और क्यों?
आप एकदम पाला खींच के लड़ाई लड़ेंगे वैशाली में?
बिल्कुल, मेरी लड़ाई यही है। बहुजन वैशाली मांगे बहुजन, सड़कों पर संघर्ष कर रहा है, मार खा रहा है, जेल जा रहा है, जो तुम्हारे लिए लड़ रहा है वो ना राजनीति करे तो कौन राजनीति, किसको राजनीति करवाओगे? जिसने संघर्ष किया है तो उसकी प्राथमिकता पहले होनी चाहिए, नहीं तो आपका समाज गूंगा बहरा हो जाएगा, कोई घर से नहीं निकलेगा। मैं कुर्मी हूं कह रहा हूं, मैं यादव हूं कह रहा हूं, मैं कुशवाहा हूं कह रहा हूं, मैं बहुजन हूं। S C S T O B C अल्पसंख्यक समाज का कॉम्बिनेशन है बहुजन, जो शोषित वंचित है। जाति के नाम पर वोट ही नहीं मांगना है, जाति और धर्म के नाम पर वोट नहीं देना है, जमात के नाम पर वोट देना है।
साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। मेरे साथ जो शख्स हैं उनका परिचय कराने की वैसे तो ज़रूरत नहीं है, शंभू कुमार सिंह। सभी लोग जानते होंगे कि बहुजन मीडिया की शुरुआत किस तरीके से की जाए और किस तरीके से लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बने कि उसके बाद तमाम सारे चैनल्स आए और लोगों को लगा कि ये भी एक तरीका हो सकता है। लेकिन आज उनका इंटरव्यू करने की एक खास वजह है, क्योंकि नए रूप में अब आपको दिखने जा रहे हैं। बिहार में एक सीट है वैशाली, वहां से आपको लोकसभा प्रत्याशी के तौर पर नजर आएंगे। क्या वजह है? पत्रकारिता अच्छा खासा आपका काम, काम है, लोग अच्छे से जानते हैं, पत्रकारिता भी बहुत बेहतर ढंग से कर रहे थे, तमाम लोग आपसे सीख भी रहे थे। क्या वजह है कि आपको लगा कि राजनीति की तरफ बढ़ना चाहिए?
नहीं, पत्रकारिता छोड़ नहीं रहा हूँ, एक और जिम्मेदारी लेना चाहता हूँ। और जिम्मेदारी में इसलिए नहीं कि मुझे एमपी एमएलए बनना है, जिम्मेदारी इसलिए कि जैसे पहले टेली, मैं जब पत्रकारिता में आया तो हमने भी टीवी में नौकरी की, आपने भी की। टीवी एक हज़ार करोड़ रुपया चाहिए कम से कम टीवी चलाने के लिए, उसके बाद हर महीने सौ करोड़ रुपया चाहिए, मतलब बारह सौ करोड़ रुपया सालाना खर्चा चाहिए, तब टीवी अखबार चलता है। जिस समाज के पास बिजनेस है, मीडिया है, उसी का चलता है, और जिसके पास मीडिया है उसी की सत्ता है। आज बीजेपी किसके दम पर चुनाव लड़ रही है? सत्ता के, मीडिया के दम पर। मीडिया दो मिनट में चाहे तो बीजेपी का पूरा धाराशायी हो जाएगा अगर सच दिखा दे तो। तो बहुजन समाज के पास मीडिया नहीं था। बाबा साहेब ने चार चार अखबार शुरू किए, तमाम बहुजन महापुरुषों ने कोशिश की।
लेकिन चूंकि अपने समाज में बिजनेस नहीं था तो हम लोग चला नहीं पाए। लेकिन अब सोशल मीडिया का दौर आया, हम लोग टीवी में थे, हम लोगों ने इसको कोशिश की। आज एक हज़ार से ज़्यादा बहुजन पत्रकार हैं जो बहुजन समाज के हक हित के लिए बात कर रहे हैं और राजनीति भी कर रहे हैं, और अब खबरें पहुंच रही है। आज आईआईटी, आईआईएम, एक एक बात पर अब मनुवादियों की चूल्हे हिली हुई हैं। आज बहुजन समाज का नेता, बहुजन समाज ग्लोबली यूनाइट है सोशल मीडिया की वजह से। अब क्या हुआ, राजनीति का भी इसी तरह से हो गया है। राजनीति का अपराधीकरण नहीं, पैसाकरण कर दिया गया। आज सबसे ज्यादा सड़कों पर बहुजन समाज के लोग संघर्ष कर रहे हैं, जेल जा रहे हैं। रतनलाल को जेल में डाला गया, मेरे ऊपर एफआईआर है, सौ से ज़्यादा इनकम टैक्स के नोटिस आ चुके आते रहते हैं। गाली गलौज, धमकी, मार देंगे, काट देंगे। क्यों? क्योंकि हम अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए बोल रहे हैं। सौ में नब्बे हमारी आबादी है, बाबा साहब ने वोट का अधिकार दिया है। तो ये दिमाग में जो बैठ गया है ना कि बिना पैसा के राजनीति नहीं होगी, इस परसेप्शन को तोड़ना है। एक दूसरा, लक्ष्मण यादव हो, डॉक्टर रितु हो, रतन लाल हो, चाहे रोहित वेमुला की माँ हो, चाहे वो तमाम लोग, मीरान हैदर हो, उमर खालिद हो, जो जेल में है इस सरकार से के से सवाल पूछने पर, उन सबको हौसला मिले और बहुजन समाज को हौसला मिले, युवाओं को, कि अगर हम समाज के लिए लड़ रहे हैं तो हम नौकरी ही नहीं गमाएंगे, हमें समाज कुछ देगा भी। तो मैं चाहता हूं कि इस देश के संसद में आज रामविलास पासवान नहीं है, लालू यादव नहीं है, आज नीतीश कुमार भी नहीं है, मायावती जी भी नहीं है, मान्यवर साहब नहीं रहे, कोई है बोलने वाला? हमें बोलने वाले लोग चाहिए संसद में जो जातिवाद, मनुवाद और संवैधानिक अधिकारों के लिए बोल। संसद में दस साल से कोई संवैधानिक अधिकार के लिए बोल रहा है? खासकर वैशाली मेरा गृह जिला, और वहां की विडंबना ये है, मैंने फैसला भी इसलिए किया कि वहां पचहत्तर साल से बैकवर्ड, दलित और अल्पसंख्यक चुनाव ही नहीं जीत पाया है।
मतलब लोकसभा ही नहीं पहुंचा कोई,
नहीं, पचहत्तर साल से वैशाली सीट से नहीं पहुंचा है।
इस इस भ्रम को तोड़ना चाहते हैं।
हाँ, इस भ्रम को भी तोड़ नहीं, वहां की पब्लिक तोड़ना चाहती है। वो वो मैं मैंने वहां से लोगों से बात की, वो कहते हैं मैं तैयार हूं इस काम के लिए और मुझे नहीं देना है वोट, मैं स्लीपर सेल को वोट नहीं दूंगा। जो वहां कैंडिडेट हैं, अभी एक जो एनडी एनडीए के जिनको चिराग जी ने टिकट दिया है, अब तो मैं पासवान जी की पार्टी भी नहीं कहता हूं, एनडीए हो गया वो। उस उस कैंडिडेट ने उनका घर तोड़ा था, वो बीजेपी के साथ बैटिंग कर रही थी, रामविलास जी का सामान फेंक दिया गया और वो फिर उनको टिकट मिला है। लालू जी के पार्टी के जो संभावित उम्मीदवार दिख रहे हैं, संभावित वो कह रहे थे, उन्होंने जाति सूचक शब्द बोला है।
हाँ बोला।
तो अब तो मैंने ऐलान कर दिया और समाज को पता है कि पहले कौन बोल रहा है।
तो बिना किसी पार्टी के निर्दलीय आप मैदान में होंगे तो क्या निर्दलीय लोगों का समर्थन इतना मिल पाएगा?
ये निर्दलीय को, निर्दलीय हो या पार्टी से हो, आज के डेट में बहुजन आप बीजेपी पंद्रह परसेंट मुसलमानों को बाइकआउट करके चुनाव लड़ती है ना और जीत रही है ना। क्या बहुजन दल पंद्रह परसेंट सवर्ण समाज का टिकट काट के चुनाव नहीं जीत सकते हैं? और क्यों कटना चाहिए टिकट? आरजेडी के साथ क्या होता है? ये स्लिप, अरे कांग्रेस के नहीं हुए ये, आज कांग्रेस के कौन लोग पार्टी छोड़ रहे हैं? कौन है स्लीपर सेल इस देश में? इस देश में जब media, judiciary, college university, bureaucracy, business, तमाम इंस्टीट्यूशन, चुनाव आयोग कब ईमानदार होता है? जब मायावती को चुनाव हराना हो, अखिलेश यादव को चुनाव, आपका गंभीर चैनल है इसलिए सब बात कह रहा हूं। इस देश में तमाम संस्थाएं जहां सवर्ण समाज के लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो कैबिनेट सेक्रेटरी हो, चुनाव आयोग हो, चाहे वो जुडिशियरी हो, मीडिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो, जब ये लोग जो संवैधानिक पद पर हैं वो ईमानदार नहीं है दलित पिछड़े आदिवासियों के लिए। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से सारे फैसले आते हैं एससी एसटी ओबीसी के खिलाफ, एससी एसटी एक्ट के खिलाफ कहां से फैसला आया? ओबीसी रिजर्वेशन पर कहां रोक लगती है? जब संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोग ईमानदार नहीं तो नेता तो सबसे ज्यादा दल बदलू होते हैं। जो समाज हमें चपरासी नहीं बनने देना चाहता है उसको टिकट दे रहे हैं कि आप वो चीफ मिनिस्टर बनाएगा। अरे वो मजबूरी तक आपके साथ रहता है, जिस दिन आपको मौका मिलेगा गर्दन पकड़ता है, और होता रहा है।
अच्छा, पिछड़े दलित समाज के तमाम सारे नेता सो कॉल्ड जो राजनीति करते हैं वो कहते हैं कि जब तक सर्व समाज की बात ना करो, इनको साथ में ना लेके चलो, हम जीत ही नहीं सकते। मतलब एक परसेप्शन बनाए हुए हैं।
अरे तो बीजेपी ने करके दिखा दिया ना भाई। और उसी वैशाली में कृष्णैया हत्याकांड हुआ है।
नहीं तो आप एकदम पाला खींच के लड़ाई लड़ेंगे वैशाली में?
बिल्कुल, मेरी लड़ाई यही है, बहुजन वैशाली मांगे बहुजन, न धनबल न बाहुबल।
क्लियर क्लियर कट।
बिल्कुल क्लियर कट हूं भाई, वैशाली मांगे बहुजन। जो समाज हमको चप, मैं मैं किसी जाति के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन लाइन क्लियर है कि इस देश में 90 परसेंट आबादी वाला आदमी संसद ही नहीं जा रहा है पैसे की वजह से, क्योंकि आपके इस देश में तो, तो media, judiciary, college, university, bureaucracy, business सब पर पंद्रह परसेंट लोगों का कब्जा है। धीरे धीरे भागीदारी बढ़ रही है। डेमोक्रेसी में S C S T reserve seat से आगे नहीं लड़ रहा है। ओबीसी एस सी एस टी मिलाकर पचास परसेंट आंकड़ा हुआ है आज के डेट में, टिकट जो है पचास परसेंट पहुंचा है, वहां भी पंद्रह परसेंट को पचास परसेंट टिकट मिला है। तो मुद्दा यही है, क्या ये गलत मुद्दा है? क्या इस देश में सभी जाति, सभी समाज, सभी धर्म को बराबर का भागीदारी नहीं मिलना चाहिए? बस मेरा इतना सा मुद्दा है। तो एकदम पत्रकारिता से बिल्कुल अलग नहीं है मेरी राजनीति। और मैं पत्रकारिता कौन कह रहा है बंद कर रहा हूं, और तेजी से काम करूंगा।
अच्छा, ज, जैसे ही आपका नाम सामने आया तो लोग जानते हैं कि हमारा आपका अच्छा संबंध है और ये सारी चीज़ें, तो लोग बोले कि नीरज भाई एक परसेप्शन नहीं बनता है कि जो भी चर्चित चेहरा हो जाता है वो राजनीति करना चाहता है। तो मैंने कहा आपसे मिलूंगा तो ज़रूर पूछूंगा।
हाँ, उनका तो जज जज जो सिटिंग जज होता है पश्चिम बंगाल में, ब्राह्मण समाज का है, वो सीधे राजनीति में जाता है। राजनीति सवाल जो इन्होंने पूछा उनसे पूछे कि तुम किसको वोट दोगे, पार्टी सेवक को कि समाज सेवक को?
पहली प्राथमिकता की पार्टी की सेवा करना। और समय आज बीजेपी जीत रही है क्योंकि वो समाज में वैसे लोगों को चुनाव लड़ा रही है। पीटी उषा क्या थी, क्यों संसद भेजा बीजेपी ने? कांग्रेस गलती करती थी कि वो सचिन को भेजती थी, रेखा को भेजती थी। बीजेपी क्या कर रही है? दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यक के ऐसे नाम को भेज रही है और परसेप्शन की लड़ाई जीत रही है।
पकड़ रही, बिल्कुल।
बहुजन समाज को पार्टी सेवक से पहले समाज सेवक को भेजना चाहिए, नहीं तो आपके समाज में बाबा साहब क्या थे? पार्टी सेवक थे या समाज सेवक थे? मान्यवर साहब क्या थे? पंद्रह साल सामाजिक आंदोलन चलाया था तब पार्टी बनाई। हम लोग क्या कर रहे हैं दस साल से? अरे भाई, जो सड़कों पर संघर्ष कर रहा है, मार खा रहा है, जेल जा रहा है, जो तुम्हारे लिए लड़ रहा है, वो ना राजनीति करे तो कौन राजनीति, किसको राजनीति करवाओगे? लेकिन समाज सेवक अगर आपके सामने आ रहा है जिसने संघर्ष किया है, तो उसकी प्राथमिकता पहले होनी चाहिए, नहीं तो आपका समाज गूंगा बहरा हो जाएगा, कोई घर से नहीं निकलेगा। जगदेव बाबू मार दिए गए, दूसरा जगदेव बाबू बनने में कितना साल लगेगा? आप क्या चाहते हैं? मान्यवर कांशीराम साहब ने सड़कों से खाक छानी है।
लेकिन एक ये भी सच्चाई है,
आप चाह लालू यादव, रामविलास पासवान, नीतीश कुमार, मायावती जी, ये सब समाज सेवा करके आई हैं, पार्टी सेवा करके नहीं, पार्टी बाद में बनी है। तो समाज को पार्टी सेवक चुनना चाहिए, उससे पहले समाज सेवक चुनना चाहिए।
मैं तमाम मंचों पे जैसे एक सवाल करता हूँ कि एम के स्टालिन को कितने लोग जानते हैं, तो तमाम लोग हाथ उठाते हैं। मैं कहता हूँ यहाँ से चुनाव लड़ने आएंगे तो कितने लोग उनकी जाति खोजेंगे, तो कसमसाते हुए हाथ उठाते हैं। मतलब उसी पसंद करने वाले व्यक्ति को जब कोई सामने आ जाता है हमारे क्षेत्र से, हमारे उससे, तो उसकी जाति खोजने लग जाते हैं।
नीरज जी, समाज बहुत बदला है। मैं कुर्मी हूं कह रहा हूं, मैं यादव हूं कह रहा हूं, मैं कुशवाहा हूं कह रहा हूं, मैं बहुजन हूं। S C, S T, O B C अल्पसंख्यक समाज का कॉम्बिनेशन है बहुजन, जो शोषित वंचित है। जाति के नाम पर वोट ही नहीं मांगना है, जाति और धर्म के नाम पर वोट नहीं देना है, जमात के नाम पर वोट देना है, बहुजन के नाम पर वोट करना है।
हाँ, ये यही मैं कह रहा हूँ कि, कि बहुजन की बात करने वाले लोग बाद में जाति खोजने लग जाते हैं, ये मेरा कहना है।
नहीं, जो जाति खोजे, आपका पूरा शोषण ही जाति के आधार पर हुआ है। उन्नीस सौ बाबा साहब ने जाति हटाई है, जाति आपकी बनाई ही गई थी शोषण के लिए। तो जाति के नाम पर आप वोट करेंगे तो आपका शोषण होगा, आपको जमात बदलना होगा, बहुजन बदलना होगा। कौन जाति के नाम पर चुनाव जीत सकता है? एक जाति कोई है भारत में ऐसी जो अकेले चुनाव जीत जाए?
अच्छा, सवाल ही नहीं।
किसकी संख्या पचास परसेंट से आगे, लेकिन बहुजन नब्बे परसेंट है बिहार के जाति जनगणना के हिसाब से। तो मैं बहुजन की राजनीति करने आया हूं और सिर्फ परसेप्शन तोड़ना चाहता हूं, ताकि जैसे सोशल मैंने मीडिया खड़ा किया, हजारों पत्रकार बने, लाखों रुपए कमा रहे हैं, रोजी रोटी भी चला रहे हैं और संघर्ष भी है कर रहे हैं, उसी तरह से राजनीति में भी मैं रास्ता बनाना चाहता हूं। परसेप्शन तोड़ना होगा कि नहीं, जो सड़कों पर लड़ेगा वो संसद भी जाएगा, और जो सड़कों पर लड़के संसद जाएगा वो संसद में आवाज भी उठाएगा। आप देखिए ना, बहुजन समाज का भला किन लोगों ने किया है, जिन्होंने सड़कों पर संघर्ष किया है। तो ये समाज वैशाली की जनता तय कर चुकी है। अब स्लीपर सेल को वोट मत दीजिए, जो आपको चपरासी नहीं बनने देना चाहता है वो चीफ जस्टिस और चीफ मिनिस्टर बनने देगा।
इस देश की विडंबना है कि वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। समाज बहुत नीरज भाई जागरूक हुआ है और सोशल मीडिया की देन है, नहीं तो मेरी क्या हैसियत है, मेरी क्या औकात है।
जब आप सोशल मीडिया की बात करते हैं, पोस्ट डालते हैं, तो आपकी पोस्ट पे ही नीचे मैंने तमाम सारे ऐसे कमेंट देखे हैं, मैक्सिमम पॉजिटिव होते हैं, लेकिन इसके बावजूद इरोम शर्मिला का नाम लिख देते हैं लोग। एक वो डायरेक्टर है, फिल्म डायरेक्टर, कहते हैं ये भी बहुत चर्चित हुआ था, चुनाव लड़ने किया तो क्या हुआ, पच्चीस हज़ार, मतलब ऐसे तमाम सारे उदाहरण देते हैं, बॉक्सर विजेंद्र का और ये सब चीज़ों का। इसकी काट कैसे खोज पाएंगे, कैसे ये इस...
इरोम शर्मिला की कम्युनिटी क्या है? बहुजन। विजेंद्र सिंह की क्या कम्युनिटी है? बहुजन है। लेकिन सवाल है कि वो सब किस समय में हुआ है। आप वैशाली जाके देखिए, कैंसर की दवाई और टीबी की दवाई अलग अलग होती है। तो ये जो लोग लिख रहे हैं ना, हम इनकी मोनोपोली जानते हैं। ये लोग वो हैं जो आप, ये कलम कसाई हैं। ये चाहते नहीं कि आप कोशिश करें, ये चाहते हैं कि आप बैठे।
पर बिल्कुल समझ रहा हूँ,
इरो शर्मिला, इरोम शर्मिल को सेकेंड अटेम्प्ट लेना चाहिए।
बिल्कुल लेना चाहिए था।
आप विजेंद्र सिंह तो अब चले गए बीजेपी में। अगर विजेंद्र सिंह इतने ताकतवर नहीं थे तो एक विधायक नहीं जीत पाए, बीजेपी ने कहा है उनको अब घोड़ी चढ़ा रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, कमेंट पर मत जाइए। मैं जानता हूं मनुवादी नाम बदल बदल के कमेंट करते हैं। वैशाली में नहीं चाहते हैं कि कोई बहुजन समाज का मैं क्यों चुनाव लड़ने जा रहा हूं?
मेन बात यही है।
क्योंकि मैं दस साल से रोज राजनीति करता हूं। नेता तीन जाके तीस दिन चालीस दिन चुनाव प्रचार करेगा, मैं तीन सौ पैंसठ दिन लोगों से जुड़ा हुआ हूं। इस देश के बहुजन समाज से, ग्लोबली बहुजन समाज से जुड़ा हुआ हूं। उनके संवैधानिक नेता क्या करता है? कुदाल चलाएगा, बैल जोतना है, दूध निकालना है, बकरी चराना है, संसद में भाषण देना है, कानून ही तो बनाना है। मैं तो सारा काम जानता हूँ, दूध निकालना जानता हूँ, बकरियां चराता हूँ, गन्ने की कटाई करता हूँ, गेहूं काट चुका हूँ, खेती कर चुका हूँ, पच्चीस साल उसी वैशाली में पला बढ़ा हूँ और अब मीडिया में भी बहुजन समाज के आवाज़ उठा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ संसद सुन न हो, संसद में लोग नहीं है बहुजन समाज के जो आपके अधिकारों के लिए बोले और इसलिए छीना जा रहा है। तो मैं चाहता हूं कि किसान मजदूर का बेटा किसान मजदूर न रहे। वो लोग चाहते हैं कि आप सब्जी बेचे, फल बेचे। हम उनको बड़ा सपना देखने के लिए कह रहे हैं। मेरी हार में उनकी जीत है। मैं चाहता हूं मैं लड़ाई शुरू तो करूं घर बैठ के।
मुझे आज आपसे बात करके काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो गई। एक तो ये समझ में आया कि आत्मविश्वास से लवरेज हैं और लड़ना चाहते हैं। लड़ना शायद इसलिए चाहते हैं कि लोगों के बीच में संदेश दें कि भाई धनबल और बाहुबल के आगे भी कोई टकरा सकता है। मुझे तो मेन मोटिव ये समझ में आया।
बिल्कुल नब्बे परसेंट आबादी हमारी, हमारे बच्चे जब नहीं देख, पहले हम चपरासी नहीं बन रहे थे, बाबा साहब का संविधान आया, पढ़ने लिखने का अधिकार आया, तब न चपरासी से लेकर आज चीफ मिनिस्टर बन रहे हैं। आज जो ये परसेप्शन बना दिया गया कि पैसा होगा तभी चुनाव लड़ेंगे, पार्टी टिकट देगा तभी चुनाव लड़ेंगे। समाज बहुत जागरूक है, समाज अब समाज सेवक चुनेगा, सड़कों पर संघर्ष करने वाला चुनेगा।
वैशाली के लोगों के बीच कब से पहुंच रहे हैं?
चौदह अप्रैल से बाबा साहब की जयंती है और उसी दिन से चुनाव प्रचार शुरू करेंगे। हमारा सिक्स फेज में चुनाव है पच्चीस मई को। आप सब लोग आइए और पूरे देश के बहुजन समाज के लोगों से अपील है कि बाबा साहब ने वोट का अधिकार दिया है, लोकतंत्र की चक्की महीन पिसती है, बहुत खतरनाक समय है और अच्छे अच्छे लोग पाला बदल रहे हैं, इसलिए मजबूती से खड़ा होने का समय है। और ये जाति के खिलाफ लड़ाई है। जातिवाद ने, ये मीडिया मनु मीडिया कहता है ना, बिहार यूपी, हम लोग जातिवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं, जमात की लड़ाई लड़ रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि इस देश में जिनका जाति के नाम पर शोषण हुआ है उनको अधिकार मिले। हम लोग चाहते हैं कि जो लोग media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, sports, cinema में नहीं, उनको भागीदारी मिले। नब्बे परसेंट लोग संसद में आज भी पचास परसेंट से कम है। क्यों भाई? नब्बे का नब्बे होना चाहिए। एस सी एस टी के लोग आज भी रिजर्व सीट के अलावा आगे नहीं जीत पा रहे हैं। और पंद्रह परसेंट आबादी को दस परसेंट, बिहार के जनगणना के हिसाब से तो दस परसेंट, दस परसेंट आबादी हर जगह रहेगा। मीडिया आपका, जुडिशरी आपका, कॉलेज यूनिवर्सिटी आपका, बिजनेस आपका, ब्यूरोक्रेसी आपका, ये नहीं चलेगा। ये बहुजन समाज के लोगों को आप, हम लोग क्या कोशिश कर रहे थे लगातार कि बहुजन नेता एकजुट हो, ये नहीं हो रहे हैं तो बहुजन समाज एकजुट हो जाए, यही तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि मार तो समाज खा रहा है ना। आज एक भी S C S T O B C का कर्मचारी हाथ रख के सीना पर कह दे कि मैं सम्मान से नौकरी कर रहा हूं तो मैं पत्रकारिता छोड़ दूंगा। उनको रोज जातिवाद झेलना होता है। इस देश में जातिवाद अब वही झेलेगा जो सिस्टम में जाएगा। आप मजदूर बने रहिए, बहुत अच्छा है।
कोई दिक्कत नहीं है।
मैं इसीलिए कहता हूं दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यकों के लिए नौकरी ले लेना आसान है आरक्षण से, नौकरी पूरा करना मुश्किल है। अरे आपके राष्ट्रपति, कैबिनेट मिनिस्टर नहीं बोल पा रहे हैं भाई। इसलिए बहुजनों को अपने मजबूत लोग संसद में भेजने चाहिए। और मैं दस साल से मेरे पास साथ कोई पार्टी है, कोई पार्टी है, कोई वकील है, कोई पैसा है, मैं समाज के दम पर बोल रहा हूं ना, समाज के लिए बोल रहा हूं। समाज मेरे साथ खड़ा है, बहुजन समाज खड़ा है। और वहां चुनाव ही इस ना-, नारा पर है, न धनबल न बाहुबल, इस बार बहुजन, वैशाली में बहुजन। प्राचीन गणतंत्र की लिच्छवी है, सम्राट अशोक की धरती है, भगवान महावीर की धरती है, भगवान बुद्ध की धरती है, ऐतिहासिक धरती है, लोकतंत्र की जननी है वैशाली। और वहां से पूरी दुनिया में मैसेज जाएगा, शंभू के चुनाव लड़ने से पूरी दुनिया में खबर बनेगी और जनता इस बात को जानती है और वो तैयार है। आप जाके पता कीजिए।
ये आत्मविश्वास है, हौसला है। और इतना ज़रूर कह सकता हूं कि हमारे हमारे बीच में से एक भाई निकल करके एक नई इबारत लिखने के लिए तैयार है कि हमने लोगों को समझा, अब लोगों को समझाना है और ये मैसेज देना है कि बिना धनबल और बाहुबल के भी चुनाव लड़ा और जीता जा सकता है।
ये सच्चाई है, ये सच्चाई है,
यही शायद उम्मीद है।
यही होने वाला है सर। मेरी, मे, मेरी कोई हैसियत नहीं, मैं कह रहा हूं वहां की जनता ये चाह रही है।
आऊंगा वैशाली, वैशाली आके समझा जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।